हेलो बच्चों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम पढ़ने वाले हैं, Eletelephony. ओके, एलिफेंट से एली और बाकी टेलीफोन तो है ही, तो Eletelephony ये जो है लॉरा एलिजाबेथ रिचर्ड्स के द्वारा लिखी गई पोएम है। ये जो है बेसिकली एलिफेंट्स पर बेस्ड एक पोएम है। पोइट इसमें इमेजिन करती है कि ये जो लार्ज इमोशनल क्रिएचर्स हैं एलिफेंट्स, ये एक दिन जो है टेलीफोन यूज करना जो है वो शुरू करेंगे एक दूसरे को कॉल करने के लिए, और ये बेहद फनी होगा क्योंकि ऑफ कोर्स रियल लाइफ में तो ये बेहद मुश्किल है, राइट, इम्पॉसिबल है। तो चलिए इस पोएम को पढ़ते हैं और मजा लेते हैं। Once there was an elephant who tried to use the telephant. तो एक समय एक हाथी था जिसने की कोशिश की थी टेलीफेंट यूज करने की। तो टेलीफोन की जगह पर राइटर ने क्या लिखा है, ऑथर ने, टेलीफेंट, राइट। तो once there was an elephant, एक समय एक हाथी था, who tried to use the telephant, जिसने टेलीफेंट यूज करने की कोशिश की। No no, I mean an elephone, नहीं नहीं, मेरा मतलब है elephone. Who tried to use the telephone, जिसने कि टेलीफोन यूज करने की कोशिश की। तो देखा आपने कितना फनी है। पहले जो है टेलीफोन की जगह पर क्या कहती है पोइट, टेलीफेंट। फिर जो है वो फेंट वाले पार्ट को सही करती है तो क्या करती है, टेली की जगह पर एली बोल देती है, तो वो क्या कह देती है, एलीफोन। लेकिन फाइनली वो सही सही बताती है कि एलिफेंट ने क्या यूज करने की कोशिश की, टेलीफोन। एलिफेंट जो है वो फोन को पिक कर रहा है, देख रहे हैं ट्रंक में, और वो मन ही मन सोच रहा है, dear me, I am not certain quite that even yet I have got it right. Okay, sorry, even now. तो एलिफेंट जो है वो मन ही मन सोचता है, ओह डियर मी, मैं अभी भी पूरी तरह से श्योर नहीं हूँ, मैं अभी भी पूरी तरह से निश्चित नहीं हूँ कि मैंने जो है इसको सही तरीके से पकड़ा है। टू गेट समथिंग राइट का मतलब होता है कोई काम सही सही तरीके से करना, राइट। तो एलिफेंट जो है वो फोन तो पकड़ के उठा लेता है, लेकिन वो मन ही मन यही सोच रहा है, अरे बाप रे बाप, मुझे अभी भी नहीं पता मैंने इसको सही से पकड़ा है कि नहीं।
अब जो है पोइट आगे बताते हुए बताते हुए कहती है, However it was, he got his trunk entangled in the telefunk. फिर से देखा आपने, कुछ गलती हो रही है, कोई वर्ड अजीब लग रहा है? यस। तो वेल जो भी हो, बेचारे ने जो है अपनी सूंड को जो है टेलीफंक में फंसा लिया था। अब इस बार फिर से पोइट कहना क्या चाहती है? टेलीफोन, लेकिन टेलीफोन की जगह पर उसने क्या बोल दिया? टेलीफंक। टेली और ट्रंक का अंक दोनों मिलके क्या बन गया? टेलीफंक। तो वेल चलो बेचारे हाथी ने जो है टेलीफोन यूज करने की कोशिश की और ये टेलीफोन क्या हो गया, उसकी सूंड में अटक गया, पूरा फंस गया। इंटेंगल मतलब कोई चीज उलझ जाना। तो आगे कहते हैं, the more he tried to get it free the louder buzzed the telefee. अब जितना उसने सूंड को छुड़ाने की कोशिश की उतना जोर से बजा क्या? टेलीफी। अब इस बार जो है टेलीफोन की जगह पर क्या लिख दिया है पोइट ने? टेलीफी। तभी तो ये फ्री के साथ राइम भी करेगा ना, और मतलब तो आप समझ ही गए होंगे, टेलीफी नहीं, पोइट क्या कहना चाहती है? टेलीफोन, है ना। तो जितना ये एलिफेंट बेचारा कोशिश करता है टेलीफोन को अपनी सूंड से छुड़ाने का, उतना जोर से क्या बजता है? टेलीफोन। <laughs> I fear I would better drop the song of Elephop and Telephone. Elephant मन ही मन सोचता है, वेल मुझे ऐसा लगता है या मुझे ये डर है कि बेहतर होगा कि मैं जो है ये गाना जो है ना टेलीफॉप और टेलीफोन का, इसे छोड़ ही दूं। अब आप बताइए तो बच्चों, दोनों में से कौन सा वर्ड है जो कि आप सही सही पहचान पा रहे हैं? एक भी नहीं, है ना। तो एली और इधर जो है फॉ तक तो यहाँ पर आ गया, एंट कहीं और छूट गया, और इधर जो है टेलीफो तक तो आया लेकिन न की जगह पर क्या आ गया? अंगा आ गया। बड़ा मुश्किल काम है, राइट। तो वेल चलिए, एक तरफ जहां एलिफेंट के लिए फोन का यूज करना फनी था, वहीं दूसरी तरफ जो है इस पोएम को सुनाना या फिर इस कहानी को सुनाना पोएट के लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि उसने कितने अजीब अजीब शब्दों का प्रयोग किया है ना। तो इसलिए ये पोएम जो है वो डबल मज़ेदार है, है ना। और साथ ही साथ I hope कि आपको पोएम बढ़िया से समझ में भी आ गई होगी। Bye bye. और हाँ, इस पोएम के राइमिंग वर्ड्स पे खास ध्यान दीजिएगा, बहुत मज़ेदार है वो।